हेलो सो असी आज जे स्टोक सूप से सोसेज दे बारे जानांगे ए फूड प्रेडक्शन दे लेक्चर है आओ असी स्टोक सूप से एंड सोसेज दे बारे थोड़ा चानला पोने हैं साब तो पहला तानुदास दिये कि इस लेसन कवर दी स्केल्स नोलेज एंड साथे लांए ये स्टोक से सॉपआज दे में बारे जानलैनुए म ही द अध लख मार्चरणल की लिएटिट्यूड लेज ता बिखने इस टोक का वरे जान करेंटर्द गैम डिला ये स्टोकी प्रिशुड क्ढ़िड एंड पाओज तबोक्टिकर की साच्चाज वैजी टेवाज इन ए लिकवड इस एक्स ट्रैक्ट फ्लेवर अरोमा बोड़ी कलर एंद निट्रियंट ठीक है निट्रियंट हुंदिया जेडे नूट्रिशन वैलिवेल्यू जीना वेच हुंदिया ए फ्लेवर्फुल लिक्वड ए फ्लेवर्फुल मतलब की बहुत ही ज्यादा फ्लेवर वाला लिक्वड हुन्दा है जेड़ा बनेया हुन्दा है जेंटली कुक्ड बॉन्स, मीट बॉन्स and other ingredients, होर इंग्रेडियन्स साथ चाहर वैजी टेवल्स इन ए लिक्वड वैजी टेवला तो जेड़े लिक्वड दे बेच्चा सी मतलब पानी दे बेच्चा सी पहुन्नेया दिस एक्स्ट्रेक्ट्स फ्लेवर ओक ही करते हो फ्लेवर नो निकाड़ देनेये अपने बिच्चों ते पानी बेच पहुन्देने ते अरोमा बोडी कलर होना दाते होना दे या दिनका नुट्रेशन वैल्यो ने वो पानी बेच आके स्टोक बन जान दियाने स्टोक, देर डिफ्रेंट टाइप्स ओव स्टोक, केड़े केड़े हुन देया साब तो बला वाइट स्टोक, वाइट स्टोक इस एक क्लियर पेल लिकुड मेड बाए सिमरिंग पॉल्ट्री बॉन्ज, पॉल्ट्री बॉन्ज तो जेड़ा त्यार हुन्दा, मतलब मीट जान दिया है, तो जेड़ा लिकुड टियार हुन्दा, वाइट स्टोक इन दिया, दूसरा बाराउन स्टोक आ गया, ब्राउन स्टोक इन दा, इस एन एम्बर कलर्ड लिकुड मेड बाए, ब्राउनिंग एंड दैन सिमरिंग बीफ, वील और गेम बॉन्ज, ये देवेच क प्राउनि, फूमेट के ऊंदा है, जिन्ओ फूमे विकेंदे है, इस ए वेरी फ्लेवरफुल, लाइट कलर्ड इस्टोक मेड विद फिश बॉन्ज, फूमे जेड़ा है, भूट ही जादा फ्लेवर वाला, कलर एदा हुन्दा हुन्दा, वाइट जादा थोड़ा हुन्दा ते याद रखना. बहुत ही ज्यादा अरोमेटिक वैजीटेवल वाला तरह पोजड फिष्टो बनन वाला, जेडया एगाया जन नुग कोट बोलियां केंदा एग आल याद रखनी ए अरोमेटिक वेजिटेवल ब्रोथ तो एड एदे बेच्चे पोजड फिस ते जेडे वेजिटेवल यूज के ते जन दे वेजिटेवल ब्रोथ केंदा वेजिटेवल्स दा पानी जदो उन्हों वालिया जानता है उस्तो बाद आ गया रेमॉलाज रेमॉलाज क्यों दा है इस ये स्टोक मेड फ्रों बॉन्स दैट है और अरेडी बीन कुक्ड इन अनाधर फूड प्रिपरेशन ओना बॉन्स तो ओना मीट बॉन्स तो जेडे पेल सिमर्ड इन वाटर ए सेकेंड टाइम दी रिजल्ट इज ए पेल एंड वीक फ्लेवर्ड लिक्वेड क्योंकि यो पेला बने हो यह एस करके दूजी बारी करांगे तो थोड़ा पेल होगा और रिजल्ट थोड़ा पेल आऊगा तो फ्लेवर भी थोड़ा काठा होगा बट यह भी स्टॉक जेड़ा यूज किता जान्दा है और तो बाद स्टॉक दे वेच आ गया चार पार्ट वेच इन ननुट वाइड किता जान्दा पार्ट वन इस दी मेजर फ्लेवर्ड इंग्रीडियंट्स विच यूजली कंसिस्ट ओफ दी बॉन्स एंड ट्रिमिंग फ्र फ्रॉम एनी पार्ट ओफ दी एनीमल तो हो सकते ने इंक्लूडिंग दी नेक तो ओंतों और टेल पूस्तों आरम बांतों और लेग लातों तों मैनी हैव मेरों ठीक है यह सारे पार्ट तो और बॉन ले आए जा सकते ने इन मस्ट बी प्रिपेरड बाइड ब्लांचिंग और स्वेटिंग इनन ब्लांच करके ब्राउनिंग मैथड देतना ही दा स्वेटिंग मैथड देतरू इननों कीता जान्दा बनाया प्रिपेर किता जान्दा पार्ट इस दी लिक्वेड हुन लिक्वेड केड़ा जूज के पहला बहुंज आगे दूसरे नंबर ते स्टोक देले जूज जरूरी हुनदा है लिक्वेड दैट लिक्वेड इस जूजली वाटर सारे नों पता पानी जूज हुनदा बट में आल्सो इंक्लियोड देखो यह देपर वाइन भी जूज किती जान दिया बिनेगर भी जूज किता जान दा या इवन एबॉलियन एंड रिमोलाइज मतलव तानू पहला दास चुका है बॉलियन ते रिमोलाइज की होंदा है ओभी एदेपर जूज किते जान देने फॉर्म और स्कम में और एग वाइट प्रोटीन्स फॉर्म्स ठीक है चागदे रूप बेच वाइट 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 रूप बन दिया नो उपरों दिल कर दिता जान दा स्केमर जो थू ठीक है स्कीम दिस ओफ द्यूरिंग कोकिंग ठीक है ओक है पार्ट थ्री देपेच आया मारपव जननों म मारपव समय चाहिए small pieces देखे when simmering time is short and large piece when simmering time is है जरो मतलड हो शोटी शोटे पाए जान्द है जरी थोड़ी देखनि हो यह थोड़ी बड्डे पाई जान्द है अगर ज्याला अग्कारण यह करनी यहां अगर वाइट स्टोक पारे और पेच गाजर नहीं पेंदी याद रखना ठीक है मायर पोईच पार्ट फोर इस दी अरोमेटिक दीज आर दी हाब्स स्पाइसज एंड फ्लेवरिंग देट एस हैवरी स्मेल ठीक है हाब्स बग़ेरा जूज केते जांद जेरे फिलेवर पास थे ए अरोमेटिक्स में इंक्लिवड है बैग ओफ हाब्स ठीक है हाब्स दा जड़ा बैग हुंदा उसनों बुके गार्नी केंदे है याद रखना बुके गार्नी की हुंदा है बंच ओफ हाव्ज भी क्या जानता है इन्हों फ्रेस हाव्ज आल्सो आर हेल्ड इन ए चीज क्लोथ बैग और स्टीम आर सिंप्ली टाइड टुगैदर इन्हानु कोई कीता जान्दा एक मतलब की क्लोथ दे बेचे धस पाके और पांछी सोट दिता जान्दा ते आपने फसलेवर जेडर पाँनिवच शड दिन्दária थे लहां एक मतलब कीड़ केड़े। बादमों इस सारे जिन्हेंद्रो टोव्ज कीनल करी पाउडर, फैनल, सीड़ भी हैं, जिंजर, मेस, रोजमेरी, सैफरन, साग, यह जिनने भी थाइम, यह तर्मरी के जिनने भी आगे सारे जूज किते जांदेने, सीजनिंग वास्ते, स्टोक दी, याद रखना, गाइडलाइन्स फोर प्रिपेरिंग स्टोक, अगर तो सी स्टोक बना रहे हो, केड़ी चीज दी ख्याल रखना है, ओ चीज दासरे ने, केंदेने, फॉलो दी कोर्यक्ट प्रसीजर फोर कुलिंग एंड स्टोरिंग स्टोक, एंड मेक शूर दैट एनी स्टोक इस जूज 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 फ्लेवर्फुल एंड होलसम, केंदेने, कि जिल्लो प्रसीजर जीड़ा है, ओरनू ठंडा करंद लाइता, स्टोर करंद लाइत स्टोक प्रसीजर यूज जूज करना है, जृण टुसी कींज फ्लेवर्फुल स्टोक कोई भी बना रहे हो यूज जूज कर् wolle..., वोड साही जूज करन यां, फोलो करना कोपिंग टाइम कि इल् A. अप्रोक्सीमेट किन्ना टाइम कुकिंग प्रसीजर एंड होला औ white and brown wheat game stock लोगनों से तो वाट कंटे white poultry और game word stock लोगनों तेंतो चार कंटे fish stock लो पंस्थाली तो एक कंट vegetable stock लो पंस्थाली मेंट तो एक कंट देच वैच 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 वह डपेंड कर दा size of vegetable कट the stock ingredients are boiled starting with the cold water this promotes the extraction of protein which may be sealed in by hot water ठिक है येकंदे श्टोक इंग्रीटियंग आर वायल्ड स्टार्टिंग विद कोलड वार्टर, फिर उन्ना के हम था कि वो जिद प्रोटिन्ज वह एक्स्ट्रेक्ट करने रहें था था है यह सिद्धे गरम पाणी वच थमांगे और फिर सील्ड हो जान्दे और एक्स्ट्रेक्ट निकार पूंदा पूरी तरह प्रोटीन नूँ स्टोक्स आर सिमर्ड जेंटली विद स्माल बबल्ज एड़ी बॉटम बट नोट ब्रेकिंग एड़ी सर्फेस स्टोक बॉइल इट विड़ी कलोड़ी बॉइल नी करीदा होंदा है गल याद रखनी स्टोक नों सिमर करना है हलकी गैस ते मतलब नाइंटी तो थल्ले थल्ले टेंप्रेचर ते पाउसनों पकोना हुंदा है सॉल्ट इस नोट यूजली एड़ेट टू दी स्टोक सब तो मेंड गाल ऐस दिस काउज एड़ी बिकम टू साल्टी नमक कदी भी यूज नहीं किता जान्दा क्योंकि आपना नमक आप सड़ देंदा स्टोक ते मीट एंड वेजटेवल देवेचे सॉल्ट जेड़ा या वह आप पे नमक शड़ देया इस करके नमक दा इस्तेमाल नहीं किता जान्दा स्टोक देवेचे बाद विच भी नमक पाया जान्दा सबजी वेचे सिंस मोस्ट स्टोक आर प्रिजर्वड टू मेक सूप एंड सोसेज पर कही मीट देवेचे मीट जेड़ा एड किता जान्दा विफोर दी वेज़ी टेवल टू है इस कम जेडी और पर स्कम होंती है जो था आनू दाशया मैंजी ओंदी हाओ उन्हों स्किम्ड ओफ किता जानता है थिगा स्किमर दे थ्रू और चाक दिता जानता है ठीक है बाकी इंग्रीडियन एड़न तो करन तो पेला यह सिगा तो अड़ा स्टो काला चैप्टर